नमस्कार दोस्तों, Current Affairs Revision for Prelim 2020 में आपका स्वागत है। Economy से संबंधित Current Affairs के रिवीजन का ये हमारा दसवां Lecture है। इस वीडियो में हम मार्च महीने के Economy से संबंधित Current Affairs को रिवाइज करेंगे। डिस्कशन का first important article project monitoring group portal से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? हाल ही में minister of commerce and industry ने एक मीटिंग को चेयर किया प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग ग्रुप पोर्टल के ऊपर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को रिव्यू करने के लिए। देखो, ये जो पोर्टल है प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग ग्रुप, ये इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म है department of promotion of industry and internal trade का। ये जो डिपार्टमेंट है ministry of commerce and industry के अंतर्गत आता है। एम इस पोर्टल को इस्टेब्लिश करने का ये है, वो प्रोजेक्ट्स जिनकी वर्थ 500 करोड़ से ज़्यादा है, लेकिन ऐसे प्रोजेक्ट्स को कंप्लीशन होने में, कंप्लीट होने में प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है। किसी प्रकार की क्लियरेंस संबंधित प्रॉब्लम है स्टेट में या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट से, या फिर किसी दूसरी टाइप की प्रॉब्लम है, तो ऐसे प्रोजेक्ट्स को असिस्टेंस प्रोवाइड की जाती है प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग ग्रुप पोर्टल के द्वारा, और पोर्टल को असिस्टेंस दी जाती है इन्वेस्ट इंडिया के द्वारा। इन्वेस्ट इंडिया के बारे में अभी हम जानेंगे, बट थोड़ी सी और इंफॉर्मेशन देखो। इन्वेस्ट इंडिया जो है ऐसे प्रोजेक्ट्स को आइडेंटिफाई करके मदद देता है कि भैया जो भी आपको क्लियरेंस संबंधित या फिर दूसरी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है जिसकी वजह से आपका प्रोजेक्ट आगे नहीं बढ़ रहा है, हम आपकी मदद करेंगे, हम स्टेट से या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट से बात करेंगे कि इनको क्लियरेंस चाहिए, दे दो। अब बात करें इन्वेस्ट इंडिया की, इसको सेटअप किया गया था 2009 में। ये नॉन प्रॉफिट वेंचर है, department of industrial policy and promotion के अंतर्गत आता है। ये official investment promotion and facilitation agency है। जैसे बाहर का कोई इन्वेस्टर इंडिया में इन्वेस्ट करना चाहता है तो इन्वेस्ट इंडिया मदद करता है उस इन्वेस्टर की। आप यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हो, आप ये इन्वेस्ट कर सकते हो, मतलब जो भी बारीकियां होती हैं इन्वेस्टमेंट की उसमें मदद की जाती है इन्वेस्टमेंट इन्वेस्ट इंडिया के द्वारा इन्वेस्टर्स की। ये फर्स्ट पॉइंट ऑफ रेफरेंस है इंडिया में इन्वेस्टर्स के लिए। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग ग्रुप पोर्टल के बारे में। नेक्स्ट आर्टिकल शेयर्ड Economy के बारे में है। ये आर्टिकल इंटरेस्टिंग है। शेयर्ड Economy का मतलब क्या होता है? शेयर्ड Economy मतलब एक ऐसा सिस्टम जिसमें अंडर यूटिलाइज्ड एसेट को या फिर अंडर यूटिलाइज्ड सर्विसेज को इंडिविजुअल्स के द्वारा या फिर छोटे-छोटे बिजनेसेस के द्वारा आपस में शेयर किया जाता है। बिल्कुल सिंपल एग्जांपल है, ओला उबर ऐप आप शेयर करते हो, ये शेयर्ड Economy का एक एग्जाम्पल है।
फर्नीचर रेंट पर आजकल मिलने लगे हैं, किसी को आवश्यकता नहीं थी उसने अपना फर्नीचर दे दिया रेंट के लिए, और जिस, जिसको आवश्यकता थी कुछ समय के लिए, दो महीने के लिए, तीन महीने के लिए, उसने रेंट पर ले लिया। तो ये एग्जाम्पल है शेयर्ड Economy का। समझ गए? अब डेफिनेशन फिर से देखो, कंसेप्ट और ज़्यादा क्लैरिफाई हो जाएगा। शेयर Economy एक ऐसा सिस्टम है जिसमें अंडर यूटिलाइज्ड एसेट्स हैं, यानी वो एसेट्स जो अभी अच्छे से यूटिलाइज नहीं हो रही हैं या फिर ऐसी ही सर्विसेज, इनको आपस में शेयर किया जाता है इंडिविजुअल्स के बीच या फिर माइक्रो छोटे-छोटे बिजनेसेस के बीच। आमतौर पे देखो इंटरनेट की सहायता से ही ये शेयर्ड Economy वाला जो कंसेप्ट है वो पॉसिबल हो पाता है। जैसे ओला उबर इंटरनेट की सहायता से चलते हैं, बाकी जो ये स्टार्टअप्स हैं जैसे वी वर्क इंडिया और जितने भी हैं ये रेंट मोजो वगैरह, ये सारे इंटरनेट की सहायता से चलते हैं। तो कंटेक्स्ट क्या था? कंटेक्स्ट सिंपल था। एक रिपोर्ट जारी की गई थी मैपल कैपिटल एडवाइजर्स के द्वारा कि इंडिया में करंट ईयर में शेयर्ड Economy का जो वैल्यूएशन होगा वो दो बिलियन डॉलर्स का होगा, यानी शेयर्ड Economy की जो इंडस्ट्री है वो दो बिलियन डॉलर्स हो चुकी है। Next article national biopharma mission से संबंधित है। इस मिशन के बाद बारे में हम डिटेल्स बाद में डिस्कस करेंगे, पहले ऑब्जेक्टिव जान लेते हैं। इस मिशन के अंतर्गत एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया है I three programme. I three programme का मतलब है innovate in India programme. Programme का मकसद ये है, ये इंश्योर करना हमारे देश में बायोफार्मा सेक्टर में ज़्यादा से ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग हो और ज़्यादा से ज़्यादा एंटरप्रेन्योर्स आए बायोफार्मा सेक्टर में, इनोवेशन भी ज़्यादा से ज़्यादा आए। इसके अलावा ह्यूमन कैपिटल को डेवलप करना, उनको स्पेसिफिक ट्रेनिंग देके। Next, technology transfer offices develop करना ताकि इंडस्ट्री और एकेडमिया के बीच लिंकेज जो है इसे इन्हेंस किया जा सके। अब हम डिटेल्स जानते हैं इस मिशन के बारे में। ये देखो, इंडस्ट्री एकेडमिया कोलैबोरेटिव मिशन है, मतलब इंडस्ट्री के बायोफार्मा सेक्टर के लोग और एकेडमिया दोनों मिलके इस मिशन में काम कर रहे हैं। मकसद यही है हमारे देश में बायोफार्मास्यूटिकल डेवलपमेंट की जो गति है इसे इंक्रीज करना, मतलब हमारे देश में बायोफार्मास्यूटिकल और तेज़ी से डेवलप हो ये इंश्योर करना। इस मिशन को लॉन्च किया गया था 2017 में 1500 करोड़ की टोटल कॉस्ट के साथ। 50% जो फंडिंग आई वो वर्ल्ड बैंक लोन की सहायता से आई। इंप्लीमेंट किया जा रहा है बिराक यानी biotechnology industry research assistance council के द्वारा। ये देखो एक पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है जिसको सेटअप किया गया है डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा। इस मिशन की एक्टिविटीज़ की देखरेख की जा रही है एक इंटर मिनिस्ट्रियल स्टीयरिंग कमेटी के द्वारा, जिसको चेयर किया जा रहा है सेक्रेटरी डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी।
वैसे एक टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप जिसको चेयर किया जा रहा है एक एमिनेंट साइंटिस्ट के द्वारा, ये ग्रुप साइंटिफिक लीडरशिप प्रोवाइड कर रहा है इस मिशन को। और इस technology sorry technical advisory group में ग्लोबल एक्सपर्टीज वाले लोग शामिल हैं। तो यह हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया नेशनल बायोफार्मा मिशन से संबंधित। इंपॉर्टेंट आर्टिकल रोपैक्स सर्विस के बारे में है। मतलब जान लेते हैं रोपैक्स सर्विस का क्या है। ये देखो, roll on roll off cum passenger ferry service है। बिल्कुल आसान शब्दों में मतलब जानते हैं। देखो, roll on roll off ferry service वो होती है जिसमें शिप की सहायता से व्हील कार्गो को, व्हील कार्गो मतलब कार, ट्रक, जीप, ये सब व्हील कार्गो हैं। तो roll on roll off ferry service में शिप की सहायता से व्हील कार्गो को यानी कार, ट्रक, इनको एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जाता है। और खास बात यह है कि roll on roll off service में ये जो व्हीकल्स होते हैं ये अपने आप शिप में एंटर करते हैं। इस प्रकार का एक स्टैंड बना होता है और ये व्हीकल्स अपने आप शिप में रोल ऑन करते हैं और जब गंतव्य पर यानी डेस्टिनेशन पर शिप पहुँच जाता है तो ये व्हीकल्स अपने आप शिप से बाहर आ जाते हैं यानी रोल ऑफ कर लेते हैं। किसी प्रकार के कोई लिफ्ट की आवश्यकता नहीं होती roll on roll off ferry service में। तो ये जो रेपैक्स सर्विस लॉन्च की गई है, इसमें ना सिर्फ व्हीकल्स एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाएँगे बल्कि पैसेंजर्स भी जाएँगे। कहां से कहां तक ये रोपैक्स सर्विस लॉन्च की गई है? मुंबई से मांडवा तक। जो शिप जाएगा यानी पैसेंजर्स और कार्गो व्हील को जो शिप कैरी करेगा मुंबई से मांडवा के बीच, उस वेसल का नाम है RoPax vessel M two M one. इसको ग्रीस में बिल्ड किया गया था सितंबर 2019 में। एक समय में ये वेसल 200 कार्स और 1000 पैसेंजर्स को कैरी आउट कर सकता है। स्पीड जो है इस वेसल की वो है 14 नोट्स। वन नोट का मतलब होता है 1.15 माइल पर आवर, यानी एक घंटे में अगर शिप 1.15 माइल की यात्रा करता है तो मतलब शिप की जो स्पीड है वो है वन नोट। देखो वैसे अगर मुंबई से मांडवा सड़क के माध्यम से जाया जाता है तो टाइम लगता है तीन से चार घंटे, 110 किलोमीटर की यात्रा करनी पड़ती है। लेकिन इस रोपैक्स सर्विस के स्टार्ट होने के बाद डिस्टेंस रह जाएगा सिर्फ 18 किलोमीटर और यात्रा पूरी हो जाएगी सिर्फ एक घंटे के अंदर। ये शिप जो है मानसून सेशन में भी काम कर सकेगा। एक बात देखो ये भी याद रखिएगा, ये जो रोपैक्स सर्विस है ये लॉन्च की गई है ईस्टर्न वाटर फ्रंट डेवलपमेंट के अंतर्गत। ये ईस्टर्न वाटर फ्रंट डेवलपमेंट क्या है?
ये देखो मुंबई पोर्ट ट्रस्ट का एक प्लान है ताकि मुंबई पोर्ट का जो लैंड है मुंबई के ईस्टर्न कोस्ट के साथ लगता, सासून डोक से लेके वडाला तक, इस पोर्ट के लैंड को डेवलप करना, ये सब कुछ है ईस्टर्न वाटरफ्रंट डेवलपमेंट में। और हम बात करें मुंबई पोर्ट ट्रस्ट की, ये ऑटोनोमस बॉडी है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के अंतर्गत आती है। चलते हैं आगे। Next article aircraft amendment bill 2020 से संबंधित है। वैसे देखो UPSC Prelim में बिल के बारे में क्वेश्चन आमतौर पर नहीं पूछती है, क्योंकि बिल में कुछ फाइनल नहीं होता ना। कोई बिल लोकसभा में पास हुआ है, उसके बाद राज्यसभा में पास होने से पहले सिलेक्ट कमेटी के पास भेजा गया है, पता लगे जब राज्यसभा में आएगा उसमें चेंज हो चुका है, तो इसलिए जनरली यूपीएससी बिल के बारे में क्वेश्चन नहीं पूछती है। गाइडलाइंस के बारे में पूछ लेती है, रूल्स के बारे में पूछ सकती है, लेकिन बिल के बारे में कम पूछती है। फिर भी हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं इस एयरक्राफ्ट अमेंडमेंट बिल 2020 के बारे में। हाल ही में ये बिल लोकसभा में पास हुआ है। हमारे देश में जो सिविल एयरक्राफ्ट हैं उनकी मैन्युफैक्चरिंग, उनका पोसेशन, उनका इस्तेमाल, उनका ऑपरेशन, उनकी सेल, उनका इंपोर्ट एक्सपोर्ट, इन सब चीज़ों को रेगुलेट करता है ये एयरक्राफ्ट अमेंडमेंट बिल 2020। इसके अलावा देखो लाइसेंसिंग ऑफ एरोड्रोम। एरोड्रोम का मतलब है एक छोटा सा एयरपोर्ट या फिर छोटी सी एयरफील्ड, इनके लाइसेंसेस को भी डील करता है, रेगुलेट करता है एयरक्राफ्ट अमेंडमेंट बिल 2020। बिल में देखो प्रोविजन ये किया गया है, अगर ये बिल एक्ट बन जाता है तो ये जो रेगुलेटरी इंस्टीट्यूशंस हैं, for example DGCA, directorate general of civil aviation, BCAS यानी bureau of civil aviation security, उसके बाद ए AAIB यानी एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो, ये सब स्टैट्यूटरी बॉडीज बन जाएंगी। समझ गए? मतलब अभी तो ये एग्जीक्यूटिव बॉडी है, जैसे सरकार के एक ऑर्डर से इनको इस्टेब्लिश किया गया है। अगर ये बिल एक्ट बन जाता है तो ये स्टैट्यूटरी बॉडीज बन जाएंगी। इससे फायदा क्या होगा? फायदा देखो ये होगा, ये और इंडिपेंडेंट होकर काम कर सकेंगी, सरकार के इशारों पर थोड़ा कम काम करेंगी, और इससे हमारी जो रैंकिंग है एविएशन सेफ्टी में इंप्रूव हो जाएगी, क्योंकि इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन ये देखता है कि सिविल एविएशन को रेगुलेट करने वाले जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनको स्टैट्यूटरी स्टेटस मिला है या फिर नहीं मिला है, वो इंडिपेंडेंट होकर काम कर पाती हैं या फिर नहीं कर पाती हैं। तो अब इनको स्टैट्यूटरी स्टेटस मिल जाएगा अगर ये बिल पास हो जाता है तो इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये जो एविएशन सेफ्टी रैंकिंग जारी की जाती है इसमें इंडिया की रैंकिंग इंप्रूव हो जाएगी। हम इन तीन बॉडीज़ का थोड़ा थोड़ा फंक्शन डिस्कस करें। देखो डीजीसीए का काम ये है, बिल के अंदर जो भी मैटर्स हैं उनकी देखरेख करना, उनको रेगुलेट करना।
सिंपल भाषा में बात करें तो देखो, पायलट्स को लाइसेंस देना हो और पायलट्स की ट्रेनिंग कैसे होगी, नया सिविल एयरक्राफ्ट को रजिस्टर करवाना हो, इन सभी कामों से डील किया जाता है डीजीसीए के द्वारा। और इसके बाद बात करें बीसीएएस की, यानी bureau of civil aviation security. ये देखो सिविल एविएशन सिक्योरिटी प्रोविजंस की देखरेख करती हैं, मतलब हमारे देश में सिविल एविएशन सिक्योरिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना हो, इस चीज़ को सुपरवाइज किया जाता है बीसीएएस के द्वारा। तीसरे नंबर पे एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो, कोई एक्सीडेंट हो जाता है तो इन्वेस्टिगेशन कैरी आउट की जाती है एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो के द्वारा। बिल में देखो ये प्रोविजन किया गया है, अगर कोई aviation industry player for example SpiceJet किसी नॉर्म का वायलेशन करता है, कोई रूल को तोड़ता है, तो फाइन लगेगा 10 लाख के बजाय 1 करोड़। पहले फाइन लगता था 10 लाख कोई रूल तोड़ने पर, अब लगेगा 1 करोड़। बिल में देखो यह भी कहा गया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट किसी पर्सन को कोई लाइसेंस दिया गया है उसको कैंसिल कर सकती है, सर्टिफिकेट कैंसिल कर सकती है, अप्रूवल जो दिया गया है उसको भी कैंसिल कर सकती है अगर वो पर्सन एक्ट के किसी प्रोविजन का उल्लंघन करता है। वैसे देखो ये जो एक्ट है ये एक्ट नेवी, आर्मी, एयरफोर्स के एयरक्राफ्ट पर लागू नहीं होता है। ये सभी हमारी आर्म्ड फोर्सेस या फिर इसके अलावा भी इंडिया की कोई आर्म्ड फोर्स है, जैसे पैरामिलिट्री फोर्स के पास कोई एयरक्राफ्ट है, उनको भी एग्जाम्पशन मिली है इस बिल से। चलते हैं आगे। Next article modified electronics manufacturing cluster scheme के बारे में है, यानी EMC 2.0। क्या कंटेस्ट है? यूनियन कैबिनेट ने हाल ही में अप्रूवल दिया कि इस स्कीम को इंप्लीमेंट करने के लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा दी जाएगी। इस स्कीम की सहायता से देखो सरकार ये इंश्योर करना चाहती है कि हमारा देश मोबाइल फैक्ट्री, मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग और मोबाइल के कंपोनेंट्स मैन्युफैक्चरिंग के क्षेत्र में पूरी दुनिया में हब बने। मैं फिर से बोलता हूं, मोबाइल और मोबाइल के कंपोनेंट्स की मैन्युफैक्चरिंग के क्षेत्र में हमारा देश पूरी दुनिया में हब बने, ये इंश्योर करने के लिए इस स्कीम को लॉन्च किया गया है। तो इस स्कीम में इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर इस्टाब्लिश किए जाएंगे, जहां पे सरकार बहुत बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करेगी ताकि ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग हो इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स की और मोबाइल कंपोनेंट्स की। ये scheme national policy for electronics 2019 के हिसाब से डिजाइन की गई है स्कीम सपोर्ट करेगी हमारे देश में इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर्स को सेटअप करने के लिए। फोकस देखो इस बात पर होगा ईएसडीएम सेक्टर के लिए। ईएसडीएम का मतलब है electronics system design and manufacturing. ESDM sector के लिए बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर, बेसिक सुविधाएं या फिर कॉमन फैसिलिटीज को डेवलप करना। स्कीम कॉमन फैसिलिटीज सेंटर्स को सेटअप करने के लिए भी सपोर्ट करेगी। इसके अलावा क्लस्टर्स देखो उन एरियाज में इस्टेब्लिश किए जाएंगे जहां पे ऑलरेडी अच्छी खासी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है। फोकस कॉमन टेक्निकल इंफ्रास्ट्रक्चर को अपग्रेड करने पर भी होगा और जैसा हमने डिस्कस किया इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर्स में, इंडस्ट्रियल पार्क्स में, इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स में कॉमन फैसिलिटीज प्रोवाइड करने पर भी होगा। अभी देखो ग्लोबल इलेक्ट्रॉनिक्स की मैन्युफैक्चरिंग में हमारा जो शेयर है वो तीन परसेंट है। वैसे 2012 में ये सिर्फ 1.3 परसेंट था, तो काफ़ी कुछ हमने प्रोग्रेस की है इस फ्रंट पर, लेकिन अभी भी हमारा शेयर काफ़ी कम है, इसे और इंक्रीज करना है। और वैसे देखो इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्शन जो है हमारे देश की जीडीपी में अभी सिर्फ 2.3 परसेंट कंट्रीब्यूट करता है। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया ईएमसी 2.0 स्कीम के बारे में। 2.0 इसलिए क्योंकि ये modified electronics manufacturing cluster scheme है। पीआईबी का आर्टिकल डिस्कस करेंगे ड्रग्स मैन्युफैक्चरिंग से संबंधित। क्या कंटेस्ट है? हमारे देश में ड्रग्स यानी दवाइयों की मैन्युफैक्चरिंग को प्रमोट करने के लिए यूनियन कैबिनेट के द्वारा दो नई स्कीम्स को अप्रूवल दिया गया है। नाम क्या है उन स्कीम्स के? Scheme on promotion of bulk drug parks और दूसरी स्कीम है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। मकसद क्या है इन स्कीम्स के लिए अप्रूवल देने का? देखो वैसे तो हमारे देश का भी जो फार्मास्यूटिकल सेक्टर है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। इंडिया जेनरिक मेडिसिन्स की मैन्युफैक्चरिंग का हब है। हम बहुत सारे देशों को जेनरिक मेडिसिन्स एक्सपोर्ट करते हैं। बट देखो प्रॉब्लम ये है कि जेनरिक मेडिसिन्स को मैन्युफैक्चर करने के लिए जिन ड्रग इंटरमीडिएट्स या फिर एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स की आवश्यकता पड़ती है वो हमारे देश में नहीं मिलते। हम उनको इंपोर्ट करते हैं चाइना से। लेकिन चाइना पे देखो डिपेंडेंस होना ठीक नहीं है। अभी फॉर एग्जांपल चाइना में महामारी देखने को मिली तो एपीआई की जो सप्लाई है या फिर ड्रग इंटरमीडिएट्स की जो सप्लाई है वो चाइना से रुक गई और हमारे देश में जेनरिक मेडिसिन्स और दूसरे ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुई। तो अब इंडिया ये चाहता है कि हम ड्रग इंटरमीडिएट्स और एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स के लिए चाइना पर डिपेंडेंट ना हो। ये बात ना सिर्फ इंडिया ने महसूस की बल्कि यूएसए समेत यूरोपियन कंट्रीज ने भी महसूस की कि ड्रग्स की सप्लाई के लिए चाइना के ऊपर ऊपर डिपेंडेंसी ठीक नहीं है। आगे थोड़ा सा हम मतलब समझ लेते हैं ड्रग इंटरमीडिएट्स और एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट का। पहले बात करते हैं ड्रग इंटरमीडिएट की। ये देखो वो ड्रग्स हैं जिनको एज ए रॉ मटेरियल इस्तेमाल किया जाता है बल्क ड्रग्स की प्रोडक्शन के लिए। फिर से बोलता हूं, ये वो ड्रग्स हैं जिनको एज ए कच्चा माल यानी रॉ मटेरियल इस्तेमाल किया जाता है बल्क ड्रग्स की प्रोडक्शन के लिए। देखो बल्क ड्रग्स कह लीजिए या फिर एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट कह लीजिए, दोनों एक ही बात है, समझ गए? तो आप बताइए एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट का क्या मतलब होता है? एग्जाम्पल की सहायता से बताता हूं। मान लीजिए ये कोई ड्रग है। ड्रग बनाने में देखो बहुत सारी चीजों का इस्तेमाल होता है। आपको बाइंडर चाहिए काफी केमिकल्स को बाइंड करने के लिए, प्रिजर्वेटिव चाहिए ताकि सेल्फ लाइफ ज्यादा हो दवाई की, टेबलेट की, जल्दी से खराब ना हो जाए। इस प्रकार से बहुत सारी चीजों की आवश्यकता होती है ड्रग की मैन्युफैक्चरिंग के लिए। लेकिन एक चीज सबसे मेन होती है जिससे एक्चुअली दवाई का पर्पज सिद्ध होता है। मान लीजिए ये जो टेबलेट है पैरासीटामोल है, बुखार ठीक करने के लिए है, तो वो केमिकल जिससे एक्चुअली में बुखार ठीक होगा उसे कहा जाता है एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट। समझ गए? मैं सिंपल भाषा में फिर से बोलूं, एक देखो टेबलेट के अंदर बहुत सारी चीजें होती हैं, बहुत सारे केमिकल्स होते हैं, लेकिन वो केमिकल, वो प्रोडक्ट, वो एलिमेंट जिससे एक्चुअल में वो पर्पज सिद्ध होता है जिसके लिए दवाई बनी है, उसे कहा जाता है एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट। इतना समझ आने के बाद अब स्कीम्स को समझना तो बहुत आसान है। दो स्कीम्स हैं। पहली स्कीम की बात करते हैं, promotion of bulk drugs park scheme. इस स्कीम में क्या है, तीन mega bulk drug parks establish किए जाएंगे इंडिया में, और इसके लिए गवर्नमेंट यानी सेंट्रल गवर्नमेंट पार्टनरशिप करेगी स्टेट्स के साथ। फॉर एग्जाम्पल तीन स्टेट्स का चुनाव कर लिया, हरियाणा, पंजाब, महाराष्ट्र। सेंट्रल गवर्नमेंट बोलेगी हजार करोड़ हम आपको देंगे एक mega bulk drug park establish करने के लिए, बाकी आप अपनी तरफ से लगाइए। समझ गए? सेंट्रल गवर्नमेंट हजार करोड़ की ग्रांट इन एड देगी, बाकी खर्चा स्टेट गवर्नमेंट करेगी। इस प्रकार से पूरे देश में तीन मेगा पार्क्स इस्टाब्लिश किए जाएंगे जहां पे बल्क ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग होगी, और सेंट्रल गवर्नमेंट ये तीन हजार करोड़ की रकम देगी आने वाले पांच सालों में। ये जो मेगा पार्क्स इस्टाब्लिश होंगे इनमें देखो बहुत सारी कॉमन फैसिलिटीज होगी, जैसे solvent recovery plant, desiltation plant, power and steam unit, waste को मैनेज करने के लिए ट्रीटमेंट प्लांट, ये सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाएंगी। और इस स्कीम को इंप्लीमेंट किसके द्वारा किया जाएगा? स्टेट इंप्लीमेंटिंग एजेंसीज के द्वारा, जिनको सेटअप किया जाएगा रिस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा। फॉर एग्जांपल महाराष्ट्र में ये मेगा बल्क ड्रग पार्क इस्टाब्लिश हुआ है तो महाराष्ट्र की सरकार के द्वारा स्टेट इंप्लीमेंटिंग एजेंसी को सेटअप किया जाएगा। अब बात करते हैं दूसरी स्कीम की, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। इस स्कीम में क्या है? इस स्कीम में सिंपली 53 ऐसे मैन्युफैक्चरर्स को आइडेंटिफाई किया जाएगा जो हमारे देश में क्रिटिकल बल्क ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, यानी एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। उनको इंसेंटिव दिया जाएगा सेल्स बेसिस पे, मतलब जितना ज़्यादा उनके इंग्रेडिएंट्स बिकेंगे उनको फाइनेंशियल इंसेंटिव दिया जाएगा सरकार के द्वारा आने वाले छः सालों में। तो इंसेंटिव उनके पास होगा तो वो ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग करेंगे एपीआईज की, यानी बल्क ड्रग्स की। तो इससे हमारी जो डिपेंडेंस है चाइना के ऊपर वो कम होगी। इस स्कीम को इंप्लीमेंट किया जाएगा डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल्स के द्वारा। एक प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एजेंसी इस्टेब्लिश की जाएगी इस एजेंसी के द्वारा। चलते हैं आगे। Important article United Nations World Happiness Report 2020 से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? देखो, 2012 में यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली के द्वारा यह डिसाइड किया गया था कि हर साल 20 मार्च का जो दिन है वो वर्ल्ड हैप्पीनेस डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाएगा, यानी वर्ल्ड खुशहाली दिवस। इसी दिन यानी 20 मार्च को सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशंस नेटवर्क के द्वारा वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट रिलीज की जाती है। देखो, इस नेटवर्क के बारे में हम लास्ट में डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 के बारे में डिस्कस करते हैं। 156 देशों को रैंकिंग दी गई है इस वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 में। किस आधार पर कौन से देश में नागरिक जो हैं ज़्यादा खुश हैं, इस आधार पर रैंकिंग दी गई है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में। मतलब जिस देश के नागरिक ज़्यादा खुश उसको ज़्यादा अच्छी रैंक। छह इंडिकेटर्स का सहारा लिया गया है ये पता लगाने के लिए कि किस देश के नागरिक ज़्यादा खुश हैं। ये छह इंडिकेटर्स हैं। सबसे पहले जीडीपी पर कैपिटा, दूसरे नंबर पर सोशल सपोर्ट, मतलब नागरिकों के बीच अपनेपन का कितना भाव है। तीसरे नंबर पे हेल्थी लाइफ एक्सपेक्टेंसी, मतलब एवरेज तौर पर एक सिटीजन की उम्र कितनी है, कितने साल सिटीजन जीता है। इसके बाद फ्रीडम, फ्रीडम के बाद जनरोसिटी। जनरोसिटी का मतलब होता है उदारता। जैसे देखो, कोरोना की महामारी की सिचुएशन में आपके पास ज़्यादा मास्क हैं, आप शेयर करते हो दूसरों के साथ, मतलब आप उदार हो। सबसे लास्ट में है एब्सेंस ऑफ करप्शन, यानी करप्शन का ना होना। तो इन छह इंडिकेटर्स के आधार पर वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट तैयार की गई है। देखो, खास बात यह है कि 2020 की रिपोर्ट में पहली बार वर्ल्ड में विभिन्न सिटीज़ को रैंकिंग दी गई है सब्जेक्टिव वेलबींग के आधार पर भी, और social, urban and natural environment का क्या फ़र्क पड़ता है, क्या इंपैक्ट पड़ता है हैप्पीनेस पर, इस चीज़ को भी कंसिडर किया गया है, इस चीज़ पर भी एनालिसिस किया गया है।
अगर इंडिया की परफॉर्मेंस की बात करें, इंडिया की परफॉर्मेंस काफ़ी ख़राब रही है इस इंडेक्स में। इंडिया की रैंक है 144वीं आउट ऑफ 156 कंट्रीज, यानी इंडिया लास्ट के 15 देशों में है। पिछली बार इंडिया की रैंक 140वीं थी, अब तो इंडिया की रैंक इस साल चार स्थान और नीचे खिसक गई। अगर देखो हम हमारा कंपैरिजन करें पड़ोसी देशों के साथ तो हमारी रैंक काफ़ी ख़राब है। नेपाल की रैंक है 92, पाकिस्तान की रैंक है 66। सोच के देखिए, पाकिस्तान की रैंक 66 वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में, जबकि इंडिया की रैंक 140वीं, बांग्लादेश की रैंक 107वीं, श्रीलंका की रैंक 130वीं। फिनलैंड लगातार तीसरी बार टॉप पर आया है इस रिपोर्ट में। जो नॉर्डिक स्टेट्स हैं वो देखो टॉप टेन में सबसे ज़्यादा हैं, स्विट्जरलैंड, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रिया के साथ। ये हैं देखो Nordic countries, Sweden, Denmark, Stockholm, Finland, Iceland, ये सब नॉर्डिक कंट्रीज हैं। ये देखो खुश ज़्यादा इसलिए हैं क्योंकि यहाँ पर पर कैपिटा इनकम जो है काफ़ी हाई है। स्टेट के द्वारा काफ़ी सारे प्रोग्राम्स चलाए जाते हैं सिटीजन्स को सपोर्ट करने के लिए, जैसे unemployment insurance scheme, child support scheme, और सोशल सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर किसी को पर्स मिल जाए किसी दूसरे पर्सन का, तो इन देशों में प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि वो पर्सन लौटा देगा जिसका भी पर्स उसको मिला है, एज कंपेरिजन टू वो देश जिनका जो स्थान है इस इंडेक्स में पीछे है। और देखो लास्ट में जो रैंक आई है इस रिपोर्ट में उन देशों की आई है, या तो जिन जिन देशों में गरीबी काफ़ी ज़्यादा है या फिर किसी प्रकार का वायलेंट कन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है, जैसे जिम्बाब्वे, साउथ सूडान, अफगानिस्तान, इन देशों में सिविल वार चल रहा है, खास करके साउथ सूडान में और अफगानिस्तान में। इस वजह से इनकी रैंकिंग जो है बहुत पीछे है, लोग खुश नहीं हैं। अब हम लास्ट में सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशंस नेटवर्क के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। इसको लॉन्च किया गया था 2012 में यूनाइटेड नेशंस सेक्रेटरी जनरल की गाइडेंस में। किस उद्देश्य के साथ इस नेटवर्क को लॉन्च किया गया था? उद्देश्य देखो ये था कि global scientific and technological expertise को इकट्ठा करना। ध्यान दीजिएगा, global scientific and technological expertise को मोबिलाइज करना, इकट्ठा करना, ताकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करने में जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं उनका निदान किया जा सके। समझ गए ना, सिर्फ सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स बल्कि पेरिस क्लाइमेट चेंज के एग्रीमेंट को अचीव करने में जो प्रॉब्लम आ रही है उस प्रॉब्लम को एड्रेस किया जा सके। इसके लिए साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजिकल एक्सपर्टीज को इकट्ठा करना, यूटिलाइज करना, ये मकसद है एस डी एस एन का।
लास्ट में एक और इंपॉर्टेंट चीज़, एस डी एस एन और बर्टल्समान स्टिफ्टंग, ये दोनों मिलके 2016 से ही हर साल annual SDG index and dashboard global report भी रिलीज करते हैं। चलते हैं आगे। इंपॉर्टेंट आर्टिकल की वर्ल्ड एनर्जी स्टैटिस्टिक्स 2019 रिपोर्ट के बारे में है। देखो, सबसे पहले क्वेश्चन ये बनता है, ये रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज की जाती है? इसका आंसर होगा इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी। इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा की world energy statistics report release की जाती है। अब बात करते हैं लेटेस्ट क्या हुआ है। इस 2019 के एडिशन की रिपोर्ट के अनुसार इंडिया थर्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है इलेक्ट्रिसिटी का पूरे वर्ल्ड में। हमसे पहले दो और देश आते हैं लिस्ट में, एक यूएसए और दूसरा चाइना। ना सिर्फ देखो हम थर्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हैं पूरे वर्ल्ड में इलेक्ट्रिसिटी का, बल्कि तीसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा जो इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम होती है वो हमारे देश में ही होती है। बट ध्यान देने वाली बात यह है, चूंकि हमारे देश में पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा है, अभी फ़िलहाल वर्ल्ड में दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन इंडिया में है, तो पर कैपिटा इलेक्ट्रिसिटी की कंजप्शन जो है हमारे देश में वो काफ़ी कम है। अगर हम बात करें पर कैपिटा इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन की, तो इस मामले में हम पूरे वर्ल्ड में 106th पोजीशन पर हैं 2017 की रिपोर्ट के डेटा के अनुसार। टोटल 2019 में हमारे देश में कितनी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हुई? चौदह सौ सतानवे टेरावाट आवर। ये एक क्वेश्चन देखो इस डेटा पर भी बनता है, हमारे देश में सबसे ज़्यादा जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है वो कौन से सोर्स से होती है। काफ़ी बार यूपीएससी मैच द फॉलोइंग करवा लेती है या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर असेंडिंग ऑर्डर में पूछ लेती है कि इन सोर्सेज को आप बढ़ते क्रम में लगाइए, सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी हमारे देश में कौन से सोर्स से प्रोड्यूस होती है। तो यहाँ पर देख लीजिए आप, कोल से सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस होती है, 55.6% जो इलेक्ट्रिसिटी हमारे देश में जनरेट होती है वो कोल से होती है। दूसरा जो नंबर है वो है लार्ज हाइड्रो का, फिर small hydro, wind power, solar power. वैसे हमारा फोकस काफ़ी ज़्यादा सोलर पावर पर है, लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है विंड पावर हमारे देश में ज़्यादा जनरेट होती है as comparison to solar power, but जल्द ही सोलर पावर ज़्यादा होने लगेगी। उसके बाद बायोमास, न्यूक्लियर और सबसे लास्ट में गैस। कुछ छुटमुट दूसरे फैक्ट्स देखो, आज़ादी के बाद हम 100 गुना ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने लगे हैं, क्योंकि हमारे देश की Economy खास करके नाइनटीन नाइनटीन नाइन्टीज़ के बाद से काफ़ी तेज़ी से ग्रो हुई है, तो इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड काफ़ी बढ़ गई है। इलेक्ट्रिसिटी जो है वो आईआईपी के जो कोर इंडस्ट्रीज़ हैं उन 8 कोर इंडस्ट्रीज़ में से एक है। ये लिस्ट है आईआईपी के अंदर कोर इंडस्ट्रीज़ में कौन-कौन सी इंडस्ट्रीज़ आती हैं। इस पर भी यूपीएससी ने दो से तीन बार क्वेश्चन पूछा है। सिंपल से सिंपल क्वेश्चन यूपीएससी ये पूछती है, इनमें से कौन सी इंडस्ट्री आईआईपी के कोर इंडस्ट्रीज का पार्ट है या फिर नहीं है। मुश्किल क्वेश्चन यूपीएससी अरेंज करवा लेती है कि सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन कौन सी इंडस्ट्री का है, इस इंडेक्स में सबसे कम किसका है। बाकी सिंपल भी पूछ लेती है हाईएस्ट किसका है, लोएस्ट किसका है। ये कुछ स्कीम्स हैं जो हमारे देश में सरकार के द्वारा चलाई गई हैं इलेक्ट्रिसिटी से संबंधित। सौभाग्य स्कीम, पूरा नाम है प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना। इसका मकसद ये था हमारे देश में चार करोड़ फैमिलीज को इलेक्ट्रिसिटी की एक्सेस प्रोवाइड करना। उदय स्कीम, इसका मतलब इसका मकसद ये था हमारे देश में जो इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं उनकी फाइनेंशियल सिचुएशन को इम्प्रूव करना। उसके बाद है उजाला, यानी Unnat Jyoti by affordable LEDs for all. ये स्कीम देखो फोकस करती है एफिशिएंट लाइटिंग पर, मतलब ऐसे इक्विपमेंट्स का इस्तेमाल किया जाए जिससे इलेक्ट्रिसिटी का बिल कम हो और इन्वायरमेंट प्रिजर्व हो। ये जो उजाला स्कीम है ये चलाई जा रही है एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड के द्वारा। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल कोलबेड मीथेन से संबंधित है। ये देखो पीआईबी का आर्टिकल है। क्या कंटेस्ट है? कंटेस्ट ये है, मिनिस्ट्री ऑफ कोल ने कोल इंडिया लिमिटेड को बोला है कि आप आने वाले दो तीन सालों में हर एक दिन दो million metric standard cubic metres coalbed methane produce कीजिए। कोलबेड मीथेन देखो सिंपली मीथेन होती है जो कि मिलती है कोल सीम्स में या फिर कोल डिपॉजिट्स में। ये unconventional form of natural gas है। इसे हमारे एनर्जी रिसोर्स को इंक्रीज करने के लिए अल्टरनेटिव सोर्स कंसीडर किया जाता है। मतलब कोल बेड मीथेन की सहायता से हम ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं। कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन की हम बात करें, देखो एस्टिमेशन के अनुसार हमारे देश में बानवे ट्रिलियन क्यूबिक फीट या फिर 2600 बिलियन क्यूबिक मीटर के कोल बेड मीथेन के रिसोर्सेज हैं। चूँकि देखो हमारे देश में पाँचवें नंबर पे सबसे ज़्यादा प्रूवन कोयले के रिजर्व्स हैं, मतलब पूरे वर्ल्ड में पाँचवें नंबर पे सबसे ज़्यादा जो कोयले के रिजर्व्स हैं वो इंडिया में हैं। तो जैसा हमने शुरुआत में डिस्कस किया, जहाँ पे कोल डिपॉजिट्स होते हैं और वहाँ पर जो मीथेन मिलती है उसे कहा जाता है कोल बेड मीथेन। तो कोयले पाँचवें नंबर पे सबसे ज़्यादा है, तो कोल बेड मीथेन की जो संभावना है वो भी बहुत ज़्यादा हो जाती है। हमारे देश में कोयला और कोल बेड मीथेन के जो रिजर्व्स हैं वो बारह स्टेट्स में मिलते हैं और सबसे ज़्यादा जो कोल बेड मीथेन्स और कोयले के जो रिजर्व्स हैं वो गोंडवाना सेडिमेंट्स में हैं, देश के ईस्टर्न पार्ट में। ये देखो, यहाँ पर कोयला और कोलबेड मीथेन के रिजर्व्स ज़्यादा हैं और इसी में है Damodar Koel valley and Son valley. UPSC देखो क्वेश्चन इस प्रकार से फ्रेम कर सकती है कि देश के वेस्टर्न पार्ट में यानी गुजरात में या फिर थोड़ा और ऊपर नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में कोलबेड रिजर्व्स, कोलबेड मीथेन के जो रिजर्व्स हैं वो सबसे ज़्यादा हैं, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। तो आपको पता होना चाहिए ये जो गोंडवाना बेसिन्स है ना, यहाँ पर कोल एंड कोलबेड मीथेन्स के जो रिजर्व हैं सबसे ज़्यादा हैं। पावर जनरेशन में कोलबेड मीथेन का इस्तेमाल हो सकता है, फर्टिलाइजर्स के प्रोडक्शन में इस्तेमाल हो सकता है। इसके अलावा industrial uses for example cement production, rolling mills, steel plants और मिथनॉल के प्रोडक्शन में भी इस्तेमाल हो सकता है कोलबेड मीथेन का। वैसे भी देखो कोयले को एक्सट्रैक्ट करने से पहले मीथेन को तो रिमूव करना पड़ता है, क्योंकि वहां पर विस्फोट हो सकता है अगर मीथेन को ना रिमूव किया जाता है। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया कोलबेड मीथेन के बारे में। चलते हैं आगे। इंपॉर्टेंट आर्टिकल उन्नत भारत अभियान 2.0 से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? हाल ही में एचआरडी मिनिस्टर ने यह दावा किया कि उन्नत भारत अभियान गांव में यानी विलेजेस में लोगों की लिविंग कंडीशंस को इंप्रूव कर रहा है। है क्या ये उन्नत भारत अभियान? ये देखो मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी यानी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट का एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है। फ्लैगशिप स्कीम्स या फिर देखो फ्लैगशिप प्रोग्राम्स वो प्रोग्राम होते हैं जो मेन या फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोग्राम होते हैं। फ्लैगशिप प्रोग्राम्स के द्वारा मेजर नेशनल कंसर्न्स को एड्रेस करने की कोशिश की जाती है, जैसे health, education, environment, irrigation, urban, rural development, employment या फिर इनसे संबंधित दूसरे सेक्टर्स। चूंकि फ्लैगशिप प्रोग्राम्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोग्राम होते हैं, तो इन स्कीम्स या फिर प्रोग्राम्स के लिए फंडिंग दूसरे स्कीम्स की अपेक्षाकृत थोड़ी ज़्यादा होती है। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं फ्लैगशिप स्कीम्स के, जैसे मनरेगा स्कीम या फिर इंदिरा आवास योजना। देखो ये जो लाइनें हैं बिल्कुल हार्ड एंड फास्ट रूल की तरह नहीं है। जैसे मनरेगा स्कीम है, यूपीए के कार्यकाल के दौरान ये फ्लैगशिप प्रोग्राम हुआ करती थी, लेकिन आरोप लगता है अभी जो एनडीए की गवर्नमेंट है वो मनरेगा को कम पैसा देती है। बट एक एसेंस समझने के लिए है कि फ्लैगशिप प्रोग्राम या फिर स्कीम्स कौन सी होती हैं जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, जिनको सरकार ज़्यादा तवज्जो देती है। हम बात कर रहे थे उन्नत भारत अभियान की। देखो ये जो प्रोग्राम है ये हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को जोड़ता है विलेजेस से।
कैसे? मान लीजिए आईआईटी बॉम्बे है, आईआईटी बॉम्बे को बोला जाएगा कि आप पाँच विलेजेस को अडोप्ट कर लीजिए। तो आईआईटी बॉम्बे ने पाँच विलेजेस को अडोप्ट कर लिया, तो उसके बाद आईआईटी बॉम्बे के स्टूडेंट्स, आईआईटी बॉम्बे की फैकल्टीज उन पाँच विलेजेस में विजिट करेगी, विलेज लाइफ से परिचित होगी, स्टूडेंट्स को जानने का मौका मिलेगा कि गाँव के लोगों के द्वारा डेली बेसिस पर किस प्रकार के चैलेंजेस का सामना किया जाता है। तो ये स्टूडेंट्स और फैकल्टीज विलेजेस की हेल्प करेंगे किसी प्रॉब्लम को सोल्व करने में। फॉर एग्जाम्पल आईआईटी बॉम्बे के स्टूडेंट्स गाँव में गए जो उन्होंने अडोप्ट किया था, जिसका नाम है रामपुर। रामपुर में उन्होंने देखा पीने के पानी की काफ़ी समस्या है। तो स्टूडेंट्स या फिर फैकल्टीज जो हैं, या तो देखो कोई इनोवेटिव सॉल्यूशन लेके आएँगे ताकि रामपुर गाँव में पीने की पानी की समस्या को ख़त्म किया जा सके, या फिर कोई ऐसी टेक्नोलॉजी जो अभी एग्जिस्ट करती है जिसे इंप्लीमेंट नहीं किया जा रहा है, वहाँ पर उस टेक्नोलॉजीज के बारे में बताएँगे, उसे इंप्लीमेंट करने में मदद करेंगे। इवन गवर्नमेंट की जो स्कीम्स चल रही हैं उनका भी स्मूथली इंप्लीमेंटेशन हो सके गाँव में, इस तरफ भी अपना कंट्रीब्यूशन देंगे हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स के स्टूडेंट्स और फैकल्टीज इस अभियान में। समझ गए अब उन्नत भारत अभियान क्या है? बिल्कुल आसान शब्दों में बताऊँ तो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को बोला जाता है कि आप पाँच गाँव एडोप्ट कर लीजिए और बाद में उन गाँव की आप मदद कीजिए इकोनॉमिक और सोशल बेटरमेंट में। ये मेन ऑब्जेक्टिव्स हैं। फैकल्टीज और स्टूडेंट्स जो हैं हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस की, वो गाँव में डेवलपमेंट इश्यूज को आइडेंटिफाई करते हैं और उनके लिए सस्टेनेबल सॉल्यूशन फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं, या तो नई इनोवेशन लाके या फिर एग्जिस्टिंग इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल करके। ये तो हमने उन्नत भारत अभियान के बारे में जान लिया। अब उन्नत भारत अभियान 2.0 के बारे में भी जान लेते हैं। देखो सेम वैसा ही ये अभियान है जैसा 1.0 था। आप इसे अपग्रेडेड वर्जन ऑफ उन्नत भारत अभियान 1.0 कह सकते हो। इसे लॉन्च किया गया था 2018 में। नया क्या हुआ इस अभियान में? देखो 2.0 में ये जो अभियान था वो सभी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स को एक्सटेंड कर दिया गया। शुरुआत में लिमिटेड था, मतलब सभी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस इस अभियान में हिस्सा नहीं ले सकते थे, लेकिन 2.0 में ये अभियान सभी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के लिए एक्सटेंड कर दिया गया। लेकिन हाँ, क्राइटेरिया जरूर रखा गया। क्राइटेरिया में तीन चार चीज़ें हैं, जैसे पास्ट में ट्रैक रिकॉर्ड रहा हो उस हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन का, विलेज से एंगेज करने का, फैकल्टी इनफ हो, ऑब्जेक्टिव्स के प्रति डेडिकेटेड होनी चाहिए फैकल्टी। ये कुछ क्राइटेरियाज हैं जिसके आधार पर किसी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन का चयन होता है इस अभियान में हिस्सा लेने के लिए और विलेजेस को एडोप्ट करने के लिए। अभी तक देखो इस स्कीम में तेरह हज़ार बहत्तर विलेजेस को एडोप्ट किया जा चुका है चौबीस सौ चौहत्तर इंस्टीट्यूट्स के द्वारा। ये कुछ सेक्टर्स हैं जिनमें मदद की जाती है हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के स्टूडेंट्स और फैकल्टीज़ के द्वारा गांव की, जैसे sustainable agriculture, water resource management, artisans, industries and livelihood, basic amenities, infrastructure and services और रूरल एनर्जी सिस्टम। क्वेश्चन इस प्रकार का आ सकता है, एम क्या है उन्नत भारत अभियान का, तो काफ़ी डिटेल में हम डिस्कस कर चुके हैं, बी आंसर इसका हो जाएगा। चलते हैं आगे। इसके बाद लास्ट जो आर्टिकल है वो petroleum and explosive safety organisation से संबंधित है। क्या कंटेक्स्ट है? इस ऑर्गेनाइजेशन यानी पैसों ने कहा है कि हमने काफ़ी सारे स्टेप्स लिए हैं ये इंश्योर करने कि हॉस्पिटल्स में ऑक्सीजन की सप्लाई बिना किसी बाधा के, बिना किसी रुकावट के होती रहे। बेसिक इन्फॉर्मेशन हम इस बॉडी के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ये बॉडी आती है department for the promotion of industry and internal trade के अंतर्गत। ये डिपार्टमेंट कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आता है? Ministry of commerce and industry. ये रेगुलेटरी अथॉरिटी है और इस अथॉरिटी के पास ऑटोनोमस स्टेटस हासिल है। इसको ब्रिटिश ईरा के दौरान इस्टेब्लिश किया गया था एटीन नाइन्टीज़ में as a department of explosive, लेकिन और भी काफ़ी सारे काम दे दिए गए इस ऑर्गेनाइजेशन को बाद में। स्टैट्यूटरी अथॉरिटी है और काफ़ी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं इस बॉडी के पास अलग अलग एक्ट्स के अंतर्गत, जैसे explosive act 1884, petroleum act 1934, inflammable substances act 1952 और सबसे लास्ट में इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज प्रोवाइड करता है इस ऑर्गेनाइजेशन को। अगला आर्टिकल देखो आरआरबी से संबंधित है, यानी रीजनल रूरल बैंक्स। क्या कंटेक्स्ट है? कैबिनेट ने अप्रूवल दिया है कि रिकैपिटलाइजेशन होगा रीजनल रूरल बैंक्स का, मतलब इनको ऑलमोस्ट 1340 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी आपको पता है कोविड नाइन्टीन की महामारी है और ये रीजनल रूरल बैंक्स जो हैं ये लोन देने का काम करते हैं, रूरल एरियाज में काम करते हैं। तो रूरल एरियाज में जिन लोगों को आवश्यकता है उनको काफ़ी फ़ायदा होगा क्योंकि इन बैंक्स को पैसा मिलेगा और वो इस पैसे का इस्तेमाल करेंगे फर्दर लोन देने के लिए। तो हम basic information regional rural banks के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ये देखो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, काइंड ऑफ बैंक हैं, ये एग्रीकल्चर और दूसरे रूरल सेक्टर्स में क्रेडिट प्रोवाइड करते हैं। फॉर एग्जांपल किसानों को या फिर दूसरे कारीगरों को, खास करके रूरल सेक्टर को कैटर किया जाता है इन बैंक्स के द्वारा। नाम में भी रीजनल रूरल बैंक्स हैं।
नरसिम्हन वर्किंग ग्रुप ने 1975 में अपनी रिकमेंडेशंस दी थी कि इस प्रकार का बैंक इस्टेब्लिश किया जाए रूरल इलाकों को केटर करने के लिए। उसके बाद 1976 में एक्ट आया रीजनल रूरल बैंक्स 1976। पहला रूरल बैंक बना था सेकेंड अक्टूबर 1975 को। सेकेंड अक्टूबर को गांधी जयंती होती है और गांधी जी ने कहा था असली भारत बसता है गांव में, तो इसीलिए 2 अक्टूबर को पहला रीजनल रूरल बैंक ओपन किया गया था। बाद में एक्ट भी आ गया था इनको रेगुलेट करने के लिए। देखो हिस्सेदारी किस किस की होती है रीजनल रूरल बैंक में? 50% हिस्सेदारी होती है सेंट्रल गवर्नमेंट की, 15% होती है स्टेट गवर्नमेंट की और बाकी 35% किसी स्पॉन्सर्ड बैंक की। स्पॉन्सर्ड बैंक जैसे एसबीआई, पंजाब नेशनल बैंक, ये स्पॉन्सर करते हैं रीजनल रूरल बैंक्स को और रीजनल रूरल बैंक में इन स्पॉन्सर्ड बैंक की जो हिस्सेदारी होती है वो होती है 35%। रीजनल रूरल बैंक में दोनों के कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। कोऑपरेटिव बैंक भी, कोऑपरेटिव बैंक देखो प्रॉफिट के नजरिए से काम नहीं करते, नॉन प्रॉफिट नजरिए से काम करते हैं, जबकि कॉमर्शियल बैंक्स तो कॉमर्स के मद्देनजर काम करते हैं। वो बात अलग है कि बहुत बार उनके द्वारा सरकार के कहने पर सोशल जस्टिस को भी देखा जाता है, लेकिन आमतौर पर एसबीआई, पीएनबी इन बैंकों का जो मकसद होता है वो प्रॉफिट होता है। ये कॉमर्शियल बैंक्स हैं। तो दोनों के कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं रीजनल रूरल बैंक्स में। कोऑपरेटिव बैंक के इसलिए क्योंकि ये रूरल एरियाज पर फोकस करते हैं, रूरल प्रॉब्लम्स पे फोकस करते हैं, और कॉमर्शियल बैंक के इसलिए क्योंकि रीजनल रूरल बैंक्स में प्रोफेशनलिज्म थोड़ा ज़्यादा होता है as comparison to cooperative banks. Cooperative banks में थोड़ा कम प्रोफेशनलिज्म होता है। ये ऑब्जेक्टिव्स हैं जैसे small and marginal farmers, agriculture, मजदूर, कारीगर, छोटे एंटरप्रेन्योर्स, रूरल एरियाज में इन सब लोगों को क्रेडिट देना, लोन देना। इसके अलावा रूरल एरियाज में ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट के अवसर पैदा हों और रूरल इलाकों का जो डिपॉजिट है वो अर्बन एरियाज में ना जाए, ये भी ऑब्जेक्टिव्स हैं आरआरबीज के। इनको देखो अपना 75% लोन प्रायोरिटी सेक्टर वालों को देना होता है। जैसे देखो फार्मर, माइनॉरिटीज, ये सब प्रायोरिटी सेक्टर में आते हैं, तो जो भी प्रायोरिटी सेक्टर में आता है उनको 75% अपना लोन देना होता है आरआरबीज को। अब थोड़ा सा जान लेते हैं कंटेक्स्ट के बारे में। रिकैपिटलाइजेशन हुआ है आरआरबीज का, सरकार ने अप्रूवल दिया है कि आरआरबीज को 1340 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। रिकमेंडेशन देखो इसके लिए दी गई थी के सी चक्रवर्ती कमेटी के द्वारा।
दो के सी चक्रवर्ती ने कहा था कि आरआरबीज का रिकैपिटलाइजेशन होना चाहिए और रिकैपिटलाइजेशन प्रोसेस को अप्रूवल दिया गया था कैबिनेट के द्वारा 2011 में। तो उसी दिशा में चलते हुए सरकार ने अब आरआरबीज का रिकैपिटलाइजेशन 1340 करोड़ का अप्रूव किया है। फायदा देखो इससे ये होगा, कुछ जो रीजनल रूरल बैंक्स हैं वो अपनी सी आर ए आर, जिसे कैपिटल एडुकेसी रेशो भी कहा जाता है, minimum capital adequacy ratio maintain नहीं कर पा रहे थे, तो अब वो मेंटेन कर पाएंगे। थोड़ा सा हम सी ए आर के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, यानी capital adequacy ratio. Capital adequacy ratio का फार्मूला है tier one capital plus tier two capital divided by risk weighted assets. देखो सिंपल भाषा में बताऊं, ये रेशो जो है वो हमें बताती है कि किसी बैंक की कितनी क्षमता है अपनी लायबिलिटीज को पे करने की। अगर कोई लोन जो है वो डिफॉल्ट हो जाता है, लोन बैंक ने दिया था वापस नहीं आता है, तो कितनी क्षमता है बैंक की इस सिचुएशन में रिस्पॉन्ड करने की। मेनली देखो कैपिटल एडुकेसी रेशियो ये इंश्योर करता है कि बैंकों के पास अच्छा खासा कैपिटल मौजूद हो अपने डिपॉजिटर्स का पैसा प्रोटेक्ट करने के लिए। एग्जाम्पल के तौर पर अगर कैपिटल एडुकेसी रेशियो नो है, इसका मतलब ये है कि बैंक ने सौ रुपए का लोन दिया है तो बैंक के पास नौ रुपए का फ्री कैपिटल तो होना ही चाहिए। तो ये हमने कुछ बेसिक चीजें डिस्कस की कैपिटल एडुकेसी रेशो की। हालांकि देखो कंसेप्ट थोड़ा ये डीप में समझने की आवश्यकता है, थोड़ा हमने ऊपर ऊपर से डिस्कस किया, लेकिन प्रीलिम की अभी डिस्कशन में बहुत ज़्यादा डिटेल से डिस्कस करना पॉसिबल नहीं है। फिर कभी हम इसे और ज़्यादा डिटेल से डिस्कस करेंगे।
नेक्स्ट आर्टिकल हमारा है revitalising special economic zone. Special economic zone वो जोन्स होते हैं जहां पे इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी बहुत ज्यादा होती है। री एनर्जाइज हो गई ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स, ठीक है। ये री एनर्जाइज कैसा हुए? फाइनेंशियल ईयर 2019-20 के आंकड़ों की अगर मैं बात करूं तो इंडिया ने अचीव किया है एक्सपोर्ट्स के स्फीयर में 100 बिलियन डॉलर का मुनाफा एक्सपोर्ट्स में। स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो कि ड्यूटी फ्री भी होते हैं, ड्यूटी फ्री भी होते हैं, ये फॉरेन टेरिटरी को भी अलाउ करते हैं कि आपके अपने अपने ऑपरेशन से ना कैरी आउट करना। इंडिया में स्पेशल इकोनॉमिक जोन पहली मर्तबा इंप्लीमेंट किया गया था फर्स्ट अप्रैल 2000 में। सब्सिक्वेंटली उसके बाद में हुआ ये था 2005 में स्पेशल इकोनॉमिक जोन का और एक एक्ट आया था, इंट्रोड्यूस किया गया था इंडिया में।
मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या है इसके? हाँ, इसके मेन ऑब्जेक्टिव्स आपको मेंस आंसर राइटिंग में भी काम आएंगे। इसके मेन ऑब्जेक्टिव है जनरेशन ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी, ज्यादा से ज्यादा ट्रेड एंड कॉमर्स को जनरेट करना, promotion of exports and investment. देखिए दोनों भी promotion of exports and promotion of investment directly proportional होते हैं। आप एक्सपोर्ट्स को प्रमोट कर दो, इन्वेस्टमेंट वो खुद ब खुद ही आएगा आपके पास। जब इन्वेस्टमेंट आएगा आपका प्रॉफिट बहुत ज्यादा होगा, और ज्यादा प्रॉफिट के लिए ज्यादा इन्वेस्टमेंट जब आ रहा है, ज्यादा प्रॉफिट भी मिल रहा है आपको, तब आपको जरूरत पड़ेगी एम्प्लॉयज की, और ये देता है आपको एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी। एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, और जहां पे ये सारी चीजें होते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर तो सही करना ही होगा। तो ये है ना, और एक लेता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट इसके ऑब्जेक्टिव में आएगा। Special economic zone rules provide करता है, जैसा कि सिंगल विंडो क्लियरेंस होगा। अब तक कॉम्प्लिकेटेड वर्क था स्पेशल इकोनॉमिक जोन में इन्वेस्ट करने के लिए, बहुत सारे पेपर वर्क करना पड़ता था, बाबुओं से लेकर परमिशन लेना पड़ता था जाकर। अभी क्या है, सिंगल विंडो क्लियरेंस, एक प्लेटफॉर्म पे जाना है, आपको अप्लाई करना है, आपको मिल जाएगा, आपको, आ, आपको परमिशन मिल जाएगा। और आप सेल्फ सर्टिफाइड भी करेंगे, कर सकते हैं, आपको सेल्फ सर्टिफिकेशन अपने आप कर सकते हैं। लेकिन सर्टिफिकेशन के लिए पहले कहाँ जाना पड़ रहा था, एक एक मंडल ऑफिस इधर उधर फिरना पड़ रहा था। अब नहीं, आप खुद सेल्फ सर्टिफाइड कर सकते हो और एक ही जगह से आप परमिशन ले सकते हैं स्पेशल इकोनॉमिक जोन में इन्वेस्ट करने के लिए। यही चीज बाबा कल्याणी कमेटी ने भी रिकमेंड की थी स्पेशल इकोनॉमिक जोन को लेकर के। आपको है ना फोकस शिफ्ट करना है, एक्सपोर्ट्स तक कब तक रखेंगे आप, एक्सपोर्ट्स के अलावा भी आपको फोकस रखना है इकोनॉमिक और एम्प्लॉयमेंट ग्रोथ के लिए। और ये एक अवतार जैसा एक्ट करेगा स्पेशल इकोनॉमिक जोन, जो कि एम्प्लॉयमेंट इकोनॉमिक इनक्लेव्स होगा, इनकारनेशन। पहले क्वेश्चन आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि बाबा कल्याणी कमेटी किसके रिलेटेड सजेशंस दिए स्पेशल इकोनॉमिक जोन के रिलेटेड। और इसके रिलेटेड और एक टर्म आता है जो हम समझेंगे अब, नेट फॉरेन एक्सचेंज। ये होता क्या है, नेट फॉरेन एक्सचेंज सब्सट्रैक्ट करती है वैल्यू जो कि आप इंपोर्ट कर रहे हैं। इंपोर्ट कितने चीज कर रहे हैं आप, कितने चीजें आप फॉरेन टेरिटरी से खरीद रहे हैं और कितने बेच रहे हैं, इन दोनों को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो आपको वैल्यू आएगी नॉट नेट फॉरेन एक्सचेंज की। नेक्स्ट आर्टिकल है हमारा बूस्ट फॉर डेयरी सेक्टर। देखिए हाल फिलहाल में थोड़े चेंजेस किए गए हैं dairy processing and infrastructure development fund में सेंट्रल गवर्नमेंट ने। ये स्कीम क्या बताती है, ये स्कीम है ना व्हाइट रिवॉल्यूशन के एसोसिएटेड है, यानी मिल्क प्रोडक्शन के एसोसिएटेड है कि इसको नए लेवल तक जा, लेकर जाना है। न्यूज में ये इसलिए है क्योंकि गवर्नमेंट ने इसकी सब्सिडी को इंक्रीज कर दिया है, लोन्स जो मिलते हैं उसकी सब्सिडी को इंक्रीज कर दिया है। पहले क्या थी, पहले 2% थी, अब 2.5% है। और फंडिंग पीरियड भी है ना इसका रिवाइज कर दिया गया है। पहले 2017-18 से लेकर 19-20 तक होती थी और अब 18-19 से लेकर 22-23 तक हो गई है। इतना ही नहीं, रीपेमेंट पीरियड जो होता है वो भी एक्सटेंड कर दिया गया है 30-31 तक।
बूस्ट फॉर डेयरी सेक्टर क्या स्कीम है ये? ये तो पहली पहली चीज ये जाना ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है। सेंट्रल सेक्टर स्कीम है जो कि लॉन्च की गई है department of animal husbandry and dairying and ministry of fisheries animal husbandry and dairying, दोनों ने मिलकर ये स्कीम चलाया है बूस्ट फॉर डेयरी सेक्टर। ठीक है, इसका एम क्या है? इसका मेन मकसद है कि एडिशनल मिल्क की प्रोसेसिंग की कैपेसिटी को एडिशनल करना, मिल्क प्रोसेसिंग कैपेसिटी को बढ़ा देना, सप्लीमेंट कर देना और इन्वेस्ट करना इंफ्रास्ट्रक्चर में मॉडर्नाइज करने के लिए। जैसा कि बताऊं मैं आपको तो मशीनरीज और प्रोसेसिंग प्लांट जो होते हैं वो अभी तक ट्रेडिशनल मेथड के हैं, उसको मॉडर्नाइज करना क्योंकि एफिशिएंसी लेकर आना है डेयरी प्रोसेसिंग में, ये एक मकसद है इसका, ये स्कीम का। और बेनिफिशियरीज जो होंगे ये स्कीम के बाद, ये स्कीम चलने के बाद, सही से लागू कर देने के बाद एंड बोरोवर्स होंगे और मिल्क यूनियंस होंगे। एंड बोरोवर्स होते कौन है? Such as milk unions, state dairy federation, milk cooperatives, milk producer companies etcetera. Under this scheme होगा ये फंड सेटअप किया जाएगा नाबार्ड के, नाबार्ड के अंतर्गत और funding will be in the form of interest bearing loan. Interest bearing loan की शक्ल में आपको फंडिंग दी जाएगी जो कि इंप्लीमेंट करवाएगी दो बॉडीज। एक हो गया national dairy development board and second is national dairy development corporation, directly through the end borrowers. End borrower से डायरेक्टली ये है ना इंप्लीमेंट करवाएगी। ओके, उस, उसके साथ साथ और एक चीज ये देखिए आप, आरबीआई ने अनाउंस किया है पेमेंट और सेटलमेंट सिस्टम क्या होना चाहिए। पेमेंट की अगर बात करूं तो मैं डिजिटल पेमेंट इंडेक्स होगा। रिजर्व बैंक में, रिजर्व बैंक ने हाल फिलहाल में कंस्ट्रक्ट किया है, पीरियोडिकली पब्लिश करना है जो भी डीपीआई के डेटा होगा, DPI to capture the extent of digitization of payment. DPI का जो भी डेटा होगा ये पूरा कैप्चर करेंगे और आरबीआई को बताएंगे और ये इंप्लीमेंट होगा जुलाई 2020 ऑनवर्ड्स, जुलाई 2020 के बाद से। ठीक है, और इसके फ्रेमवर्क को एस्टेब्लिश किया है सेल्फ रेगुलेटरी ऑर्गेनाइजेशन ने, किसके लिए? डिजिटल पेमेंट सिस्टम के लिए। RBI will put in place a framework for establishment and SRO for the digital payment system in April 2020। ये अप्रैल 2020 से स्टार्ट होगा। ओके, और एसआरओ जो है ये टू वे कम्युनिकेशन चैनल होगा, किसके बीच में? प्लेयर्स के बीच में और रेगुलेटरी अथॉरिटीज के बीच में, यानी सुपरवाइजर्स के बीच में। नेक्स्ट आर्टिकल हमारा है राइज इन डिजिटल पेमेंट से रिलेटेड। रिसेंटली हुआ ये है, स्टडी पब्लिश की गई है आरबीआई, आरबीआई ने। ये स्टडी का नाम था assessment of the progress of digitalization from cash to electronic. ठीक है, ये स्टडी कंडक्ट की है और ये रिलीज भी की है आरबीआई ने। हुआ ये था, आपको पता होगा डिमोनेटाइजेशन के बाद में बहुत सारा एनकरेज किया जा रहा था सेंट्रल गवर्नमेंट से कि आप है ना डिजिटलाइज हो जाए। और उसके बाद में आप सुने होंगे कि एक ऐसा फोन पे, गूगल पे और पेटीएम सदाबहार हो गए उसके बाद से कि पेमेंट है ना डिजिटल डिजिटलाइज कर देना है, कैश के फॉर्म में नहीं करना, डिजिटलाइज करना है, क्योंकि अकाउंटेबिलिटी मेंटेन की जाती है डिजिटलाइजेशन में कि गवर्नमेंट के पास पर्टिकुलर डाटा होगा कि कहाँ से कितना मनी सर्कुलेट हो रहा है मार्केट में। अगर जरूरत होने पर ये ये अथॉरिटीज को पूछेगी कि कहाँ से क्या है, ये सब डिटेल्स ला कर देना। रिपोर्ट में जो की फाइंडिंग्स हुए हैं वो ये है कि डिजिटल पेमेंट जो कंट्री में इंडिया में जो विटनेस किया गया है, कंपाउंड एनुअल ग्रोथ जिसका है 61% और 19% in terms of both volume and value respectively. Volume के रिलेटेड 61% है, 19% वैल्यू के रिलेटेड है compound annual growth digital payments का। और और देखिए 72% आज भी इंडिया के कंज्यूमर्स ट्रांजैक्शन जो कर रहे हैं it is in the form of cash. It is something which is double with the rate of the China. China में जो आधा हो गया है 72% का, और इंडिया में आज भी 72% चल रहा है डिजिटलाइजेशन, पेमेंट डिजिटलाइजेशन। Now next article, CRR leeway for new retail and MSME loans. यहां पे इसको समझने के लिए दो तीन चीजें आप देख लेना कि सीआरआर क्या होता है, एनडीटीएल क्या होता है। आपको पता ही होगा, ऐसा जैसा कि आप लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपको बेसिकली ये मालूम होगा सीआरआर होगा क्या। सीआरआर वो रिजर्व रेशियो है जो कि एनी बैंक, कोई भी बैंक को आरबीआई के आरबीआई के पास डिपॉजिट करना पड़ेगा। जैसा अगर 100 करोड़ की बात करूं मैं, 100 करोड़ मेरा इन्वेस्टमेंट है बैंक खोलने में, तो इसका चार परसेंट, चार करोड़ मुझे आरबीआई को दे देना होगा। ठीक है, ये काम आएगा। ये कब काम में आएगा? अगर कोई बैंक रप्ट कर जा रहा है, बैंकरप्टसी हो जा रही है किसी बैंक को लेकर, तब ये सीआरआर, ये आरबीआई है ना, रेगुलेट करेगा और इसकी पकड़ भी होगी बैंक की सीआरआर और एसएलआर के फॉर्म में। यहाँ पे सीआरआर पे फोकस करना आप, एसएलआर का हमारा कुछ मकसद नहीं है, ये टॉपिक के रिलेटेड नहीं है। Second is net demand and time liability, NDTL कहा जाता है इसका acronym word. It shows difference between difference between the sum of demand and time liability. Sum of demand, demand क्या हो रहा है, डिपॉजिट्स को बोलते हैं डिमांड, और लायबिलिटीज के गवर्नमेंट के पास क्या, बैंक के पास क्या टाइम लायबिलिटीज है, जैसा कि फिक्स्ड डिपॉजिट्स, रिकरिंग डिपॉजिट्स, इसको बोलते हैं टाइम डिपॉजिट्स। ओके, इन दोनों इन दोनों को कैलकुलेट करने के बाद, दोनों को कैलकुलेट करने के बाद आपको मिलेगा एनडीटीएल। यहाँ पे देखिए फॉर्मूला है demand and time liabilities minus deposits with other banks, ये दो निकालेंगे तो आपको एनडीटीएल मिलेगा। बहरहाल ये काइंड ऑफ अ डिपॉजिट्स है जो कि आरबीआई को, आरबीआई के पास बैंक्स को रखना होगा।
कंटेक्स्ट क्या है? कंटेक्स्ट ये है कि आरबीआई ने रिसेंटली बैंक्स को ये कहा है, आपको reserve ratio, cash reserve ratio जो 4% रखा रहे थे, अगर 4% मानूं मैं, तो अगर ये जो 4% है तो उसको हाफ कर दिया जाएगा, 2% कर दिया जाएगा। अगरचे के आप लोन्स देना है ना बहुत ज्यादा कर दिए, लोन्स कितने स्फीयर्स में देना है, कितने डायमेंशंस में देना है, किन किन को देना है, यहाँ पे देखें आप, लोन्स एमएसएमई को देना और हाउसिंग्स के लिए लोन्स देना, ऑटो सेक्टर्स के लिए लोन देना। अगर आप ये लोन्स देते हैं और हमें डेटा बताते हैं कि आप एमएसएमईज को, हाउसिंग को, ऑटो सेक्टर्स को लोन दिए हैं, तब आरबीआई ये करेगा कि instead of going for 4% आपका सीआरआर कम कर दिया जाएगा, 2% कर दिया जाएगा। ओके, यही लिखा हुआ है यहाँ पे, banks can deduct the equivalent amount of increment credits disbursed by them as retail loans to these sectors. कौन से sectors? MSME, housing and auto sectors. Okay, ना next article, declining investment in P notes. P note, पहली चीज ये जान लो, आप लोग यही सोच रहे होंगे पी नोट्स है ना प्रोमिसरी नोट्स है, नहीं बिल्कुल नहीं, प्रोमिसरी नोट्स नहीं है ये, पार्टिसिपेटरी नोट्स है। पार्टिसिपेटरी नोट्स पी नोट्स कहलाते हैं। ये अब पी नोट्स है क्या? देखिए पी नोट्स होते क्या है, investment in the Indian capital market through participatory notes have hit a nearly 11 year low by the end of December 2019। मतलब पी नोट्स अभी तक जो हो रहा था, जो भी इन्वेस्टमेंट किया जा रहा था in the form of participatory notes, वो है ना डिक्लाइन हो गया। अब आप ये सोच रहे होंगे कि पार्टिसिपेटरी नोट्स क्या है और ये डिक्लाइन कैसा हो गया, तो let me give you an example. अगर कोई फॉरेन इन्वेस्टर्स इंडिया में इन्वेस्ट करने की सोच रहा है, क्या करना होगा उसको? एफपीआईज, फॉरेन, अ, जो स्टॉक ब्रोकर्स होंगे, ये इसको कांटेक्ट करेगा। Take it for example, stock brokers होंगे वो, ये लोग जो फॉरेनर होंगे, फॉरेनर है ना, इन लोगों से कांटेक्ट करेंगे और ये लोग बताएँगे कि कहाँ पे इन्वेस्ट करना है, कितना इन्वेस्ट करना है। Let it be India, let us say India में इन्वेस्ट करना है, तो ये आएँगे और ये बोल देंगे कि इतने पैसे इन्वेस्ट करना है और इंडिया में इन्वेस्ट करना है। ये सब रेगुलेट होगा। रेगुलेट कहाँ होगा? ये एस ई बी आई के द्वारा रेगुलेट किया जाएगा। हाँ, यहाँ पे पहले शराइत ये थे, कंडीशंस ये थे कि आपको है ना केवाईसी नहीं देना है, केवाईसी नहीं देना है, नो your customer, ना तो आपको आईडीज देना है ना कुछ देना है, आप इन्वेस्टमेंट देना, ये बीच में जो ब्रोकर्स होंगे वो आपको कुछ दे देंगे और आपको जो भी प्रॉफिट आएगा आपके पास आ जाएगा। लेकिन अभी जो हो गया, टाइटनिंग रूल्स करने की वजह से पार्टिसिपेटरी नोट्स के जो, जो प्रॉफिट है, आ, आना चाहिए था, जो इन्वेस्टमेंट्स आना चाहिए था, वो खत्म हो गए, वो डिक्लाइन कर गए। क्या हुआ था रिसेंटली? रिसेंटली ये हुआ था कि सेबी ने, सेबी का फुल फॉर्म है securities and exchange board of India, SEBI ने ये मैंडेट कर दिया, अनिवार्य कर दिया कि जो भी लोग होंगे FPIs will have to get separate registration, उनको सेपरेट रजिस्टर करवाना पड़ेगा if they want to issue P notes.
ठीक है, अभी तक क्या था, रजिस्ट्रेशन नहीं थे लोगों के लिए, केवाईसी फिलअप करने की जरूरत नहीं थी लोग को, लेकिन अब क्या होगा, रजिस्ट्रेशन है ना मैंडेट हो गया है। Less favourable treatment of non FATF members jurisdiction such as Mauritius from the perspective of higher KYC restrictions. के फेवर नहीं करेंगे हम नॉन एफटीएफ कंट्रीज को, के जैसा कि मॉरिशस हो गया नॉन एफटी एफएटीएफ कंट्री है, कि इन लोगों को फेवर नहीं करेंगे। फेवर कैसे नहीं करेंगे, अब तक है ना ये लोग कर ले रहे थे मनमानी, बिना रजिस्ट्रेशन के, बिना अपनी आइडेंटिटी के ये इन्वेस्ट कर रहे थे और प्रॉफिट कमा रहे थे। इसमें होगा ये कि फॉरेनर के रूप में कोई इंडियंस भी इन्वेस्ट कर सकते हैं और प्रॉफिट कमाने की कोशिश कर सकते हैं। ये ब्लैक मनी को ज़्यादा इनकरेज करेगा। That's the reason why RBI ने ये रूल्स है ना टाइटन टाइटन कर दिए, लेकिन टाइटनिंग करने की वजह से लो भी हुआ, इन्वेस्टमेंट में बहुत ज़्यादा लो पाया गया। Okay, issuers will also have to file suspicious transactions reports. जो इशू करेंगे वो ये भी जानेंगे कि सस्पिशियस एक्टिविटीज हो रही क्या in terms of this issuing of you know registration ID and participatory notes के इन्वेस्टमेंट में। किसके साथ ये रजिस्टर करवाना है, ये रिपोर्ट किसके साथ रजिस्टर करवाना है, Indian Financial Intelligence units. Carry out reconfirmation of the P notes positions on a semi annual basis besides carrying out KYC reviews per year. ठीक है, ये कंफर्मेशन भी चाहिए, कंफर्मेशन भी लेकर आना है कि पी नोट्स की पोजीशन क्या है सेमी एनुअल बेसिस पर। सेमी एनुअल बेसिस मतलब क्वार्टरली लेकर आना, मतलब half yearly, sorry half yearly आपको है ना ये रिपोर्ट्स देना है कि पी नोट्स की पार्टिसिपेशन क्या हो रही है और रिव्यू करना है, हर हर साल केवाईसी नॉर्म्स जो है रिव्यू करते रहना है। अंटिल 2016 पी नोट्स जो है were not required seek the issuer's prior permission. Issuer की परमिशन की जरूरत नहीं थी 2016 तक, लेकिन अभी सब चेंजेस करवा दिया गया है इन्वेस्टर ऑफशोर जो है उनके लिए। About participatory notes, P notes are offshore derivatives instruments of underlying Indian assets. They are issued by registered foreign portfolio investors. FPI का फुल फॉर्म क्या है? फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स। ये लोग ये लोग इशू करते हैं और बाहर वाले खरीदते हैं, ये इन्वेस्ट करते हैं, जो कि ओवरसीज इन्वेस्टर्स होते हैं, हेज फंड भी बोलते हैं लोग को। ये लोग ये लोग इन्वेस्ट करते हैं to be a part of Indian stock market. Indian stock market में अगर पार्ट होना है तो ये इन्वेस्ट करते हैं without registering themselves with SEBI. ये होता था अब तक, लेकिन अभी बहुत सारे चेंजेस किए गए जिसके लिए डाउनफॉल भी देखने को मिला है। बेनिफिट्स क्या क्या होंगे इसके लिए? <coughs> I am sorry, they provide access to quick money to the Indian capital market.
इन लोगों को बहुत जल्दी एक क्विक मनी मिल जाएगा इंडियन कैपिटल मार्केट में। Moreover it enables the investors to avoid cumbersome regulatory approval process. ये ये जो दिक्कतें थी कि अप्रूव कैसा करवाना है ये भी अवॉइड कर दिया जाएगा ये नॉर्म्स के साथ साथ। Investors will save time, money and scrutiny. ये तो फायदे बता रहे हैं, लेकिन फायदे बताने के बाद में भी है ना बहुत सारी चीजें ऐसी है जिसकी, जिसके कारण ये सब है ना डिक्लाइन कर दिया गया। और ये बहुत जरूरी भी था क्योंकि हमारे कुछ कंसर्न्स थे। कंसर्न्स इसके लेकर थे कि मनी लॉन्ड्रिंग कोई कर तो नहीं रहा है, in the name of foreign offshore investor के रूप में कोई इंडियंस तो इसमें इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं। ये एक बहुत बड़ी परेशानी थी हमारी जो कि अब खत्म हो जाएगी। Misused, misused to launder money और fund illegal activities because of the anonymity, जो कि नाम नहीं मालूम है, अब रजिस्ट्रेशन के साथ साथ नाम भी मालूम होगा और इकोनॉमिक वोलेटिलिटी भी चेंज होगी। ओके, ये आर्टिकल इस बारे में था।
तो इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.